हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो? हाँ, आज ctet 2019 की क्रम में आज पार्ट टू है और इससे पहले पार्ट टू में हम बाल मनोविज्ञान और गणित को सॉल्व कर चुके हैं। अब इस पार्ट टू में आज हम दो पार्ट पर्यावरण अध्ययन और साथ ही हिंदी को इसमें सॉल्व करेंगे, इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखें। साथ ही प्रत्येक क्वेश्चन से संबंधित जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स होंगे, उनके जो विकल्प होंगे, उनको हम लोग डिस्कस करेंगे। तो वीडियो थोड़ा बड़ा हो सकता है, तो ये पार्ट टू है। तो शुरू करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन से। तो जो पहला प्रश्न है बहुत समझना है। सिक्सटी वन, सिक्सटी तक हो गए, सिक्सटी वन ये। हम सभी पुराने कुओं को देखते हैं जो अब सूख गए हैं। हमारे पेड़, यह जो हमारे बड़े थे, बुजुर्ग थे, वो ये कहते थे कि अब से लगभग पच्चीस से तीस साल पहले इन कुओं में काफ़ी पानी था, परंतु अब ये पूरा तरह से सूख गए। इसका क्या कारण हो सकता है? तो, तो देखते हैं। पहला विकल्प है जिन झीलों और तालाबों में वर्षा का पानी इकट्ठा होता था अब वो नहीं रहे। तो ये नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता है कि इसमें कुओं की तो बात की नहीं गई है, और जबकि प्रश्न हमारे कुओं पर है। और दूसरा प्रश्न है, दूसरा विकल्प है बी नंबर, पेड़ों और कुओं और आसपास के क्षेत्रों की जमीन अब कोलतार और सीमेंट से ढक गई है। तो ये काफ़ी सच्चाई है। जब कोलतार और सीमेंट से ज़मीन ढक गई है तो पानी जो है वो ज़मीन में ना जाके इसका बाष्पीकरण सबसे ज़्यादा हो रहा है, इसलिए पानी ये बाष्पीकरण के द्वारा बाहर चला जाता है। अब देखते हैं नेक्स्ट, कुओं का कोई उपयोग नहीं करता क्योंकि हर घर में टोंटियाँ लगी हुई हैं। ये भी काफ़ी सच्चाई वाली बात है, कुओं का कुओं का प्रयोग भी बंद हो गया है, तो इस कारण से भी कुछ कुएँ खराब हो चुके हैं उनके पानी और गंदगी के द्वारा। और नेक्स्ट है, भूमिगत पानी को सींचने के लिए कई विद्युत मोटर पंप चालित, बिल्कुल सही बात है कि जो भूमि को सिंचाई के लिए विद्युत चालित जो मोटर है उनके द्वारा पानी नीचे से खींचा जा रहा है, तो उससे भी पानी बर्बाद हो रहा है। तो इस प्रकार से बी सी डी, तो इसका सही उत्तर बनेगा एक। अब देखते हैं आज का सिक्सटी टू नंबर। तो सिक्सटी टू है, पर्यावरण अध्ययन में संकल्पनाओं और मुद्दों को विज्ञान तथा सामाजिक विज्ञान विषय के रूप में नहीं रखा गया है, क्यों? क्योंकि यह आयु वर्ग के बच्चे जो हैं अपने परिवेश को समग्र रूप से देखते हैं। यह शिक्षण अधिगम की एक अच्छी युक्ति है। यह पाठ्यक्रम के भार को कम करने के लिए सीबीएसई के द्वारा पर्यावरण अध्ययन के पाठ्यक्रम को इसी प्रकार से निर्धारित किया है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि जिस प्रकार से निर्धारित किया गया वही रहेगा। फिर क्या है, यह शिक्षण अधिगम की एक अच्छी युक्ति है इसलिए नहीं रखा गया, नहीं, ये इसको भी नहीं कह सकते। तो इस आयु वर्ग के बच्चे अपने परिवेश को समग्र रूप से देखते हैं।
तो नहीं की बात करी तो ये सच्चाई है, तो इसका जो सही उत्तर होगा वो थ्री होगा। यह पाठ्यक्रम के भार को कम करता है, तो ये भार से संबंधित कोई ऐसी बात नहीं आती है पर्यावरण अध्ययन में। अब देखते हैं नेक्स्ट, नीचे दिए गए शहरों में से किस एक में रेत के पहाड़, जिन्हें रेत के टीले भी कहा जाता है, पाए जाते हैं? तो ये अबू धाबी में पाए जाते हैं। इसका सही उत्तर है एक। अब देखते हैं सिक्सटी फोर नंबर, तो सिक्सटी फोर में पर्यावरण अध्ययन के पाठ्यक्रम में उप विषयों के इस स्थान पर थीम को प्रस्तावित किया गया है, क्यों? तो जो पर्यावरण अध्ययन है उसमें बच्चों के प्रवेशी बोध में वृद्धि करने के लिए, बच्चों के स्थानीय परिवेश के मुद्दों से जुड़े हुए अंतर संबंधित समझ के विकास के लिए, उप विषयों की तुलना में थीम आधारित पर्यावरण अध्ययन को संपादित करने के लिए, पर्यावरण अध्ययन में पाठों को कम करने के लिए। तो इनमें से जो सबसे ज़्यादा बेटर है वो दो नंबर है, क्योंकि जो बच्चे होते हैं हमारे प्राथमिक स्तर के, चूँकि ये पेपर जो है वो प्राथमिक स्तर का है तो हम बात करेंगे प्राथमिक स्तर की। तो जो बच्चे होते हैं उन्हें जो परिवेशी, उनके आसपास स्थानीय परिवेशी जो मुद्दे होते हैं वो ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं, उन्हीं से बच्चे ज़्यादा सीखते हैं, इसलिए इसका सही उत्तर दूसरा बनेगा। अब देखते हैं सिक्सटी फाइव नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा वर्तमान पर्यावरण अध्ययन पाठ्यक्रम की छह मुख्य थीमों में से नहीं है? तो इसमें नहीं की बात की गई है, तो इसमें जो नहीं है वो हम चीज़ें जो बनाते हैं वो इसमें नहीं आती हैं, तो इसलिए इसका सही सेकंड नंबर। अब देखते हैं नेक्स्ट, पर्यावरण निम्नलिखित में से कक्षा एक और दो के लिए पर्यावरण अध्ययन विषय के संदर्भ में सच है। तो सच क्या है? पर्यावरण अध्ययन से संबंधित मुद्दों और संबंधों का संपादन भाषा और गणित के माध्यम से होता है। सही बात है। पर्यावरण अध्ययन जो एक और दो की अगर बात करें तो इसमें कोई पर्यावरण के लिए पर्सनली अलग से कोई बुक तो है नहीं, ना अलग से कोई पाठ्यक्रम रखा गया है, तो गणित और भाषा के ही रूप में होता है। कक्षा एक दो में पर्यावरण अध्ययन के लिए नए विषय के रूप में प्रस्तुत किया गया, ऐसा कुछ नहीं है। कक्षा एक और दो में एक विषय के रूप में पर्यावरण अध्ययन समझने के लिए आसान नहीं है, ऐसी भी कोई बात नहीं। पर्यावरण अध्ययन से संबंधित मुद्दों और संबंधों का संपादन भाषा के द्वारा होता है, भाषा के द्वारा होता है और गणित के द्वारा भी होता है, इसलिए इसका सही उत्तर एक बनता है। अब देखते हैं सिक्सटी सेवन, तो सिक्सटी सेवन में क्या है, निम्नलिखित में से क्या एक पर्यावरण अध्ययन में ज्ञान की रचना में बहुत ही महत्वपूर्ण है? बच्चों की सक्रिय भागीदारी, सही बात है। बच्चों के ज्ञान को शिक्षकों के ज्ञान से जोड़ना, पर्यावरण अध्ययन को कक्षा की चार दीवारों से बाहर रखना, बाहर सिखाना, और बच्चों के स्थानीय ज्ञान को विद्यालय के ज्ञान से संबंधित करना। हाँ, तो ये भी सही है। तो इसमें जो सही बनते हैं, देखो पहला वाला क्लियर सही है, सक्रिय भागीदारी, डी नंबर भी बिल्कुल कंफर्म है, ये होना ही चाहिए। तो ए और डी तो बनता ही बनता है। अब दो बचे हैं कि बच्चों के ज्ञान से शिक्षकों के ज्ञान से जोड़ना, ये इतना ज़्यादा प्रभावी नहीं है, और पर्यावरण अध्ययन को कक्षा की चार दीवारी से बाहर सिखाना ये ज़्यादा सही है, क्योंकि अगर आप क्लासरूम से बाहर अपने स्कूल के ग्राउंड में भी आते हैं तो वहाँ पे आपको परिवेश से संबंधित बहुत सारी चीज़ें, तितली मिल जाएगी, पक्षी मिल जाएगी और पेड़ पौधे मिल जाएंगे, घास मिल जाएगी, अन्य काफ़ी चीज़ें मिल जाएंगी जिससे आप पर्यावरण को अच्छे तरीके से सिखा सकते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट 68, पर्यावरण अध्ययन में बच्चों को जोड़ने की सबसे प्रभावशाली युक्ति कौन है? तो पाठ्यपुस्तक का पठन नहीं, ये पाठ्यपुस्तक पे ज़्यादा पर्यावरण अध्ययन को डिपेंड नहीं करता है। शिक्षक द्वारा व्याख्याएं, देखो व्याख्या करना आ, नहीं, कोई कहानी तो ठीक है लेकिन व्याख्या लेक्चर ये बेसिक में यानी कि प्राथमिक और प्राइमरी स्तर के लिए इतना आवश्यक नहीं। किससे कहानियाँ चलेगा लेकिन कक्षा निर्देशन जो है वो सबसे किस्से कहानियाँ इनके द्वारा भी पर्यावरण अध्ययन को प्रभावशाली तरीके से जोड़ा जा सकता है। अब कक्षा निर्देशन की बात है, आ, मेरे ख्याल से चार ज़्यादा बेटर होगा इसमें। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा एक पर्यावरण अध्ययन के संबंध में सच नहीं है? जो सच नहीं है, पर्यावरण अध्ययन बाल केंद्रित अध्ययन है, बिल्कुल बाल केंद्रित अध्ययन हो ही रहा है इस समय। पर्यावरण अध्ययन बच्चों को अपने परिवेश को खोजने का अवसर देता है। पर्यावरण अध्ययन वर्णनों और परिभाषाओं को बल देता है, ऐसी कोई बात नहीं है। अच्छा, नहीं निकालना है तो ये तो इसका जो सही मतलब ये सही बात है, ये भी सही बात है। पर्यावरण अध्ययन की प्रकृति एकीकृत, ये भी सही बात है। तो इसमें हमें नहीं वाला ढूंढना है कि अध्ययन के संबंध में सच नहीं है, तो ये तीसरा इसका बनता है उत्तर, तो सही उत्तर है तीसरा। अब देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न 70। तो जो नेक्स्ट प्रश्न है, एक शिक्षक हमेशा क्रियाकलापों को कराने के बाद प्रश्नों और चर्चाओं का संचालन करता है। तो क्रियाकलापों, प्रश्नों और चर्चाओं के संचालन करने का उद्देश्य क्या है? बच्चों की प्रक्रिया कौशलों का आकलन करना, बच्चों को खोजने के अवसर देना, ये बिल्कुल सही है, बच्चों बच्चों को खोजने के अवसर देना, बच्चों को अपनी अभिव्यक्ति व्यक्त करना, बिल्कुल सही है, बच्चों में उनके सीखने की गति के आधार पर विभेद करना। देखो बच्चों में विभेद नहीं किया जा सकता है, सीखने की गति हो या कोई और गति हो, तो इसलिए इसका डी उत्तर गलत बनेगा। और इसका कौशलों का भी आकलन किया जा सकता है, तो पहला, दूसरा, तीसरा, यानी कि तीसरा इसका विकल्प सही ज़्यादा है। अब देखते हैं 71। तो जो 71 है वो है पर्यावरण अध्ययन में बच्चों को पाठ्य पुस्तकों और शिक्षकों के अलावा अन्य स्रोतों की मदद लेने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। क्यों? क्योंकि पर्यावरण अध्ययन सीखने के लिए पाठ्यपुस्तक और शिक्षक ही स्रोत नहीं, इसके अतिरिक्त भी सीखा जा सकता है। पर्यावरण अध्ययन सीखने के लिए समुदायों और माता-पिताओं की उपस्थिति का विकास करेगा। हाँ, चलेगा। यह शिक्षकों को बच्चों की पृष्ठभूमि को जानने का अवसर देगा और यह बच्चों के सौंदर्य और मनोक्रियात्मक कौशल का विकास करेगा। तो ये ये जो क्वेश्चंस के उत्तर हैं ये ज़्यादा प्रभावी हैं, कौन से? सी और डी, इसलिए इसका सही उत्तर बनेगा तीन नंबर। अब देखते हैं नेक्स्ट सेवेंटी टू। तो सेवेंटी टू है, निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन में आकलन के लिए संकेतक नहीं होना चाहिए? संकेतक नहीं होना चाहिए। सहभागिता जरूरी है, होना चाहिए। याद करना, प्रश्न पूछना, न्याय और समानता के प्रति सरोकार। तो पर्यावरण अध्ययन में आकलन के लिए आपको आकलन करना है, उसके लिए संकेतक नहीं होना चाहिए, मतलब किस किसका प्रयोग नहीं किया जाना चाहिए। तो तो इसमें जो याद करना है, लर्न करना ये गलत है। बच्चे को याद नहीं करवा सकते हम, उस पर दबाव नहीं डाल सकते हैं, उसको रट्टा नहीं मरवा सकते हैं, तो इसलिए दूसरा इसका उत्तर सही होगा इस पिक का। अब देखते हैं, पर्यावरण अध्ययन में शिक्षक के द्वारा बच्चों को स्वयं अपने का आकलन के लिए अवसर देना चाहिए। स्व आकलन है सीखने के समान आकलन, सीखने का आकलन, सीखने के लिए आकलन, सी सी ई। तो इसका सही उत्तर है एक नंबर, यानी कि सीखने के समान आकलन। अब देखते हैं नेक्स्ट। तो जो नेक्स्ट प्रश्न है वो यहाँ से है, एक शिक्षक खाना किस प्रकार से खराब होता है इस पर एक प्रयोग करता है। शिक्षक बच्चों के समूह बनाकर उनको प्रयोग के संबंधित सामग्री देता है। शिक्षक बच्चों के समूह क्यों बनाता है इसके बारे में चर्चा करनी है। तो यह सहपाठी अधिगम का समर्थन करता है, यह बच्चों की सामाजिक अंतर्य अंतरक्रिया में सुधार करता है, ये बिल्कुल सही लग रहा है। बी समूह अधिगम बिना बोझ की पर्यावरण अध्ययन के अधिगम का प्रभावशाली तरीका है और कक्षा में अनुशासन को बनाए रखने के लिए अधिगम एक महत्वपूर्ण युक्ति है। तो ये भी काफ़ी प्रभावी है, तो इसलिए इसका सही बी और डी यानी कि तीसरा उत्तर इसका सही बनेगा। अब देखते हैं सेवेंटी फाइव। तो निम्नलिखित में से कौन पर्यावरण अध्ययन का उद्देश्य नहीं है? परिवेशी मुद्दों को जागरूकता के विकास करना उद्देश्य है। बच्चे को स्वयं अपने हाथ से कार्य करने और खोजने की क्रियाकलापों से जोड़ना ये भी है। बच्चों को पाठ्यपुस्तक की परिभाषाएं प्रदान करने के लिए प्रोत्साहित करना। हाँ, ये परिभाषाएं ये जरूरी नहीं है कि बच्चे बुक्स से ही कोई परिभाषा को प्रदान करें, रटें या उसको याद करें, नहीं, वो अपने तरफ से भी बना सकते हैं, निकाल सकते हैं। बच्चों की जिज्ञासा और सृजनात्मक का पोषण करना, तो ये भी सही है। इस प्रश्न का उत्तर सही है तीन नंबर। अब देखते हैं सेवेंटी सिक्स। तो जो सेवेंटी सिक्स है वो पर्यावरण अध्ययन में चित्र पढ़ना एक महत्वपूर्ण क्रियाकलाप है। निम्नलिखित में से कौन सा बच्चों में आकलन चित्र पढ़ने के लिए हो सकता है?
अवलोकन अभिलेखन बिल्कुल सही है, बच्चे चित्र को अवलोकन करेंगे, चारों तरफ से देखेंगे, उसको फिर अवलेखन करेंगे। अभिव्यक्ति अपने विचार भी व्यक्त करेंगे और उसका विश्लेषण भी करेंगे, क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए। लेकिन इसमें चित्र में कोई प्रयोग की आवश्यकता नहीं मुझे समझ में आती, तो इसलिए पहला दूसरा तीसरा यानी कि पहला सही है। अब देखते हैं सेवेंटी सेवन, रेटिंग स्केल में कौन सी तकनीक का उपयोग होता है? तो जो रेटिंग है उसमें जांच सूची का उपयोग किया जाता है, इसलिए सही उत्तर है सेकंड। अब देखते हैं सेवेंटी एट नंबर, तो सेवेंटी एट है झूम खेती में अपनाई जाने वाली पद्धति के विषय में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। झूम खेती जो होती है उसमें अपनाई जाने वाली पद्धति है, उसके बारे में इसमें विचार किया गया है। तो एक फसल प्राप्त करने के बाद जमीन को कुछ साल तक ऐसे ही छोड़ दिए ना, इस जगह में बांस और खरपतवार, ये सही है, बांस और खरपतवार को उखाड़ कर जला देना और खरपतवार आदि को जलाने के बाद जो राख है वो खाद के रूप में प्रयोग की जाती है। और जब ज़मीन में खेती की बारी आती है तो बीज छिड़कने से पहले गहरा जोता जाता है, तो ऐसा कुछ नहीं है, बी और सी इसका ज़्यादा सुटेबल है। अब देखते हैं नेक्स्ट सेवेंटी नाइन नंबर, किसी पर्वतीय क्षेत्र में परीक्षण करने पर यह पाया गया कि लोगों ने अपने घर पत्थर, मिट्टी, लकड़ी और चूने से बनाए हैं। यह घर दो मंजिल हैं। नीचे की मंजिल पर जानवरों को रखते हैं और ज़रूरत का सामान भी इकट्ठा करके रखते हैं। वह स्वयं पहली मंजिल पर रहते हैं। सभी घरों की छतें समतल हैं और उन्हें इन्हें पेड़ों के मोटे तनों से बनाया गया है। यह पर्वतीय क्षेत्र कौन सा है? तो ये हिमाचल प्रदेश में ऐसी प्रक्रियाएं अपनाई जाती हैं। अब देखते हैं, आमतौर पर यह माना जाता है कि रात में जागने वाले जानवर हर चीज़ को जिस रंग में देखते हैं वे रंग होते हैं। देखो आमतौर पर अगर नाइट विजन की बात करें तो इसमें कलर्ड नहीं देखते हैं, ब्लैक एंड वाइट ही होते हैं। अब देखते हैं इक्यासी नंबर, तो इक्यासी नंबर है, केंचुओं को किसान का मित्र माना जाता है, इसके लिए निम्नलिखित में से सही कारणों को चुनिए। तो जो केंचुए हैं वो मृत पत्तियों और पौधों को खाते हैं तथा इससे मल से जमीन उपजाऊ होती है, सही बात है। केंचुए खरपतवार खाते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, केंचुए खरपतवार नहीं खाते हैं। केंचुए जमीन में छेद बनाते हैं, ये बिल्कुल सही है, जिससे जमीन जमीन जो होती है वो पोली हो जाती है। और केंचुओं द्वारा बनाए गए छेदों से जमीन को आसानी से हवा और पानी मिल जाती है। तो इसलिए ए, सी और डी इसका सही है, ए सी डी यानी कि सेकंड नंबर सही है। अब देखते हैं एट्टी टू नंबर प्रश्न, तो एट्टी टू है, आदिवासी हजारों साल पहले से कांसे की चीज़ें बनाते आए हैं, आज भी हमारे घरों में कांसे का उपयोग होता है। जो कांसा है वो किन किन का मिश्र धातु है? तो कांसा जो है वो कॉपर और टिन का मिश्र धातु है, इसलिए इसका सही उत्तर है तीन नंबर। अब देखते हैं 83 नंबर, नारियल डली हुई किसी भी करी के साथ उबला हुआ टैपियोका निम्नलिखित में से किस क्षेत्र का प्रिय भोजन है? तो केरला का ये प्रिय भोजन है। और आगे देखते हैं 84 नंबर, निम्नलिखित में से त्योहारों के उस समूह को चुनिए जो पूर्णिमा को मनाए जाते हैं। तो पूर्णिमा के त्यौहार की अगर हम बात करें तो होली पूर्णिमा को होती है, बुद्ध जयंती पूर्णिमा को होती है, रक्षाबंधन पूर्णिमा को होती है, गुरु पूर्णिमा ये भी होती है, गुरु नानक जयंती, होली भी होती है। दीपावली नहीं होती, इसलिए इसका सही उत्तर बनता है सेकंड नंबर, होली, रक्षाबंधन, गुरु नानक जन्मदिन। अब देखते हैं आगे 85 नंबर, निम्नलिखित राज्यों के समूह में से किस एक समूह के समुद्र तट अरब सागर में मिलते हैं? तो ये होता है हमारे इंडिया का मैप। तो इसमें गुजरात की अगर बात करें तो ये एरिया गुजरात का आता है, और केरल की बात करें तो इधर केरल आता है, और कर्नाटक इधर आता है, तो मतलब और इधर पड़ता है आपका अरब सागर। तो इसलिए इसका सही जो उत्तर बनता है वो डी, यानी कि 4 नंबर इसका सही उत्तर बनता है। आंध्र प्रदेश की बात करें तो यहाँ बनता है जो बंगाल की खाड़ी के पास पड़ता है, तेलंगाना आंध्र प्रदेश से लगा हुआ है, उड़ीसा लगा हुआ है। केरल, कर्नाटक, पश्चिम बंगाल की बात करें तो वो यहीं पे पड़ता है, तो इसलिए सही उत्तर इसका जो होगा वो 4 नंबर ही होगा। अब देखते हैं नेक्स्ट 87 नंबर, हमारे देश के मानचित्र में झारखंड कहाँ स्थित है? तो जो हमारा देश का मानचित्र है उसमें झारखंड स्थित है उड़ीसा के उत्तर में। दूसरा उत्तर इसका सही पड़ेगा। अब देखते हैं अगला 87, निम्नलिखित में से पेट्रोलियम से प्राप्त नहीं होता है। तो पेट्रोलियम से मोम मिलती है, ग्रीस मिलता है, डीजल मिलता है, लेकिन कोयला नहीं मिलता है। तीसरा उत्तर इसका सही होगा। आगे देखते हैं, ये देखो रीजनिंग टाइप का प्रश्न है। कोई लड़का मड़गांव से 30 जून 2019 को किसी रेलगाड़ी में सवार हुआ। यह रेलगाड़ी 9:45 पर चली और मड़गांव से अगले दिन 7:15 पर पहुंचती है। तो देखते हैं इसको, 9:45 पर चलती है, तो 9:45 पे चलने का मतलब है 12 तक चलने में कितना टाइम लेगी, 2 घंटे 15 मिनट, ठीक है। और उसके बाद में अगले दिन पहुंचता है तो बीच में 12 घंटे और लेगी, और इसके बाद में 7:15 तक पहुंचता है तो 12 के बाद में 7 घंटे 15 मिनट और लेगी। तो यानी सभी जोड़कर पंद्रह पंद्रह तीस, यानी कि इक्कीस सात नौ दो ग्यारह, मतलब इक्कीस घंटे तीस मिनट बनता है। कितना, इक्कीस घंटा तीस मिनट। तो इक्कीस घंटा तीस मिनट यानी कि साढ़े इक्कीस घंटे टाइम लगता है उसे 1140 किलोमीटर की दूरी तय करने में।
तो रेलगाड़ी की औसत चाल, औसत चाल बराबर औसत दूरी बटे समय। तो चा ग्यारह सौ चालीस को डिवाइड करेंगे, ग्यारह सौ चालीस डिवाइड बाई इक्कीस दशमलव पाँच से, क्योंकि साढ़े इक्कीस हमें लिखना है, इक्कीस दशमलव तीस, ये इक्कीस घंटा तीस मिनट है उसको। तो इससे जब डिवाइड करेंगे तो फिफ्टी फोर पॉइंट फाइव के समथिंग बनेगा, इसलिए इसका सही उत्तर होगा सेकंड। अब देखते हैं एट्टी नाइन्थ नंबर। तो एट्टी नाइन्थ नंबर है, हमारे देश के जंगल में उस जंगल के लोगों को खेती के लिए ज़मीन ग्राम सभा द्वारा एक विशेष मात्रक यूनिट में जिसे टिन कहते हैं आवंटित की जाती है। तो टिन क्या है? वह भूमि जिस पर कोई किसान एक टिन बीज बोता है? नहीं, ऐसी कोई बात इस प्रश्न में नहीं की गई है। वह भूमि जिससे कोई किसान एक टिन बीज उत्पन्न करता है, ये भी नहीं हो सकता। यह भूमि जो मात्रक है जिसकी अवकल्पना विशेष रूप से जंगलों के किसान, तो इसको हम कह सकते हैं कि ये सही है, क्योंकि इसमें क्वेश्चन में भी बताया गया है कि टिन एक यूनिट है, मात्रक है, और उसके बाद में दिया गया वह भूमि जिसकी बीमाएँ, तो इससे संबंधित कोई प्रश्न में ऐसी चर्चा नहीं की गई है। अब देखते हैं नेक्स्ट नाइन्टी नंबर, ये भी रीजनिंग टाइप क्वेश्चन है। कोई व्यक्ति है अपने घर से चलता है एक्स, और उसको दिशा पता नहीं, चलो तो हम मैप बनाते हैं इसका घर घर से पहुंचाने स्कूल तक जाने के लिए। तो ये मानते हैं हम एक नॉर्थ साइड है, ठीक है, इसको नॉर्थ मान लेते हैं, फिर इसके बाद में दिशाएं आगे पीछे हो जाएंगी। तो शुरू करते हैं। एक्स से कोई व्यक्ति चलना प्रारंभ करता है, मान के चलिए कोई व्यक्ति एक्स इस जगह पे है और वो क्या करता है, ए पर जाते हैं उत्तर की ओर तीस मीटर, तो यहाँ से वो ए पर जाता है, ए पे पहुंचा, कितना चला वो तीस मीटर चला। इसके बाद में ए से बी पर, ये देखो बी पर जाते हैं ए से चालीस मीटर दूर, और बी जो है वो ए से पश्चिम में है, तो उत्तर इधर है, दक्षिण पीछे होगा, पश्चिम इधर होगा, यहाँ वो जाता है बी पर। उसके बाद में सी पर जाता है उत्तर की ओर तीस, तो उत्तर ऊपर की ओर है, ये तीस मीटर सी पर जाता है। और उसके बाद में हम देखें सी के बाद में अंत में बाई पर अपने विद्यालय पहुंचते हैं सी के ठीक पश्चिम में, तो जो सी है उसकी पश्चिम में पहुंचता है, पश्चिम में का मतलब इधर को चलेगा तब वो पहुंचता है बाई पर, और ये है विद्यालय। तो विद्यालय से अब विद्यालय के सापेक्ष उसके घर की दिशा, तो यहाँ से ये दिशा बन रही है उसके घर की, तो इसे देखना है। तो इसकी दिशा को अगर हम देखें तो उत्तर इधर दक्षिण पड़ता है, इधर पड़ेगा इधर को दक्षिण होगा और इधर को पूर्व होगा, तो यही दिशा इसकी बनेगी जाकि दक्षिण पूर्व, यानी कि तीसरा इसका विकल्प सही है। अब देखते हैं नेक्स्ट, यानी कि हिंदी के प्रश्न अभी तक तो थे ये पर्यावरण के प्रश्न। अब हम लोग हिंदी सॉल्व करेंगे। तो हिंदी के लिए क्वेश्चन शुरू करने से पहले सबसे पहले इस पैराग्राफ को पढ़ना होगा। तो जो पैराग्राफ दिया गया है यह मानव के मर्म स्थल में परोपकार और त्याग जैसे सद्गुणों की जागृति तभी हो पाती है जब वह अपने तुच्छ भौतिक जीवन को नगण्य समझकर उत्साह उमंग के साथ दूसरों की सेवा शुश्रूषा और सत्कार करता है। यह कठोर सत्य है कि हम भौतिक रूप में इस संसार में सीमित अवधि तक ही रहेंगे। हमारी मृत्यु के बाद हमारे निकट संबंधी मित्र बंधु बांधव जीवन भर हमारे लिए शोकाकुल और प्रेमाकुल भी नहीं रहेंगे। दुख मिश्रित इस निर्बल भावना पर विजय पाने के लिए तब हमारे अंतर मन में एक विचार उठता है कि क्यों ना हम अपने सत्कर्मों और सद्गुणों का प्रकाश फैलाकर सदा सदा के लिए अमर हो जाएं। सेवक प्रवृत्ति अपनाकर हम ऐसा अवश्य कर सकते हैं। अपने निस्वार्थ व्यक्तित्व और परहित कर्मों के बल पर हम हमेशा के लिए मानवीय जीवन हेतु उत्प्रेरणा बन सकते हैं। अनुपम मनुष्य जीवन को सदगति प्रदान करने के लिए एक विचार नया नहीं है। ऐसे विचार सज्जन मनुष्यों के अंतर मन में सदा उठते रहते हैं तथा इन्हें अपनाकर वे दुनिया में अमर भी हो जाते हैं। इस धरा पर स्थायी रूप से नहीं रहने पर भी ऐसे परहितकारी कालांतर तक पूजे जाते रहेंगे। अमूल्य जीवन जीने जीवन की सर्वश्रेष्ठ शिक्षा यही है। यही सीखकर मनुष्य का जीवन आनंदमय और समृद्धिशाली बन सकता है। तो अब शुरू करते हैं यहाँ पे प्रश्न। अभी थोड़ा और है पैराग्राफ। ये यदि इस प्रकार मानव जीवन उत्पन्न होता है तो यह संपूर्ण संसार स्वर्गिक विस्तार ग्रहण कर लेगा। किसी भी मानव को आध्यात्मिकता का जो अंतिम ज्ञान मिलेगा वह भी यह शिक्षा देगा तथा धर्म कर्म का उद्देश्य सत्कर्मों और सद्गुणों की ज्योति फैलाना है। प्रश्न एक देखते हैं, यानी कि 91। ऐसे विचार सज्जन मनुष्यों के अंतर मन में सदा उठते रहे हैं। ऐसे विचार सज्जन मनुष्यों के अंतर मन में सदा उठते रहे हैं। इनमें से कौन सा अशुद्ध पार्ट है उसको देखना है। तो उसको देखने के लिए इसमें ये लाइन यहाँ पे है, ये देखिए, ऐसे विचार सज्जन मनुष्यों के अंतर मन में सदा उठते रहे हैं। मुझे तो इसमें कोई भी मतलब अशुद्ध पार्ट नहीं लग रहा है, क्योंकि सेम एक से ही पार्ट सभी लिखे हुए हैं। ऐसे विचार सज्जन मनुष्यों के अंतर मन में सदा उठते रहे हैं। हाँ, इतना भले हो सकता है इसमें ये पूर्ण विराम लगाया, वहाँ पे ये पूर्ण विराम नहीं है। इसके अतिरिक्त मुझे इसमें कोई भी इस लाइन में गलती महसूस नहीं हो रही, क्योंकि यहाँ पे उठते रहे हैं तक है, पूर्ण पूर्ण विराम नहीं दिया गया। बस इसके अतिरिक्त मुझे इसमें इसमें कोई भी पार्ट में मिस्टेक नहीं लगती। तो इसका अगर होगा तो ये होना चाहिए घा नंबर, नहीं तो नहीं। अब देखते आगे।
शेष शब्दों में भिन्न शब्द छांटना है। सदगति, सत्कर्म, सत्यवादी, सद्गुण। तो ये जो तीन चीज़ें दी गई, कौन कौन? सदगति, सत्कर्म, सद्गुण, ये व्यक्ति के गुण से संबंधित, और सत्यवादी ये नाउन से संबंधित, तो इसलिए इसका तीसरा उत्तर सही होगा। अब देखते हैं 93 नंबर, निस्वार्थ का उपयुक्त विपरीत का होगा स्वार्थी, इसका एक होगा। अब अगला देखते हैं, आध्यात्मिकता शब्द में उपसर्ग और प्रत्यय, तो अधि उपसर्ग होगा, प्रत्यय इक और ता, तो इसलिए इसका चौथा बनता है। अब देखते हैं 95 नंबर, तो 95 का है, ऐसे परोपकारी लोग सदा पूजे जाते हैं, कैसे? जो सेवक प्रवृत्ति अपनाकर परहित करते हैं, पहला इसका सही होगा। अब देखते हैं 96, तो जो 96 है वो है कठोर सत्य किसे कहा गया है? तो कठोर सत्य भौतिक शरीर की नश्वरता को कहा गया है, यही सही है। अब देखते हैं निर्बल भावना पर विजय पाने के लिए क्या किए जाने की आवश्यकता बताई गई है? तो निर्बल भावना पर विजय पाने के लिए सदा सदा के लिए अमर हो जाना। अच्छा, हमारा जीवन सदा प्रेरणा बन सकता है यदि हम परहित और परोपकार में अपना जीवन लगा दें। धर्म के आचरण का उद्देश्य क्या है? अच्छे कर्मों और गुणों में प्रकाश फैलाना, तीसरा इसका उत्तर सही है। अब देखते हैं 102 नंबर, हम भारतीय जिधर भी अपने कदम बढ़ाते हैं वहाँ शुभ कार्य होते हैं, इसका सही उत्तर है 3 नंबर। और नेक्स्ट है पैर जो होता है, पैर उसका समानार्थी नहीं है, तो पग है, पद है, चरण भी है, नव जो है वो इसका समानार्थी नहीं है। अब देखते हैं 104, कविता के अनुसार विविधताओं के बीच भी हम एक हैं क्योंकि सबसे पहले हम भारतीय हैं, पहला होगा। और इसके बाद में है निम्नलिखित में से जो समास की दृष्टि से अलग कौन सा है? तो रहन सहन समास में आता है, खान पान समास में आता है, मिलना जुलना समास, अपनी अपनी ये एक ही शब्द की आवृत्ति है, ये समास में नहीं आता है। अब देखते हैं आगे 106 नंबर, प्राथमिक स्तर पर बच्चों की भाषा के आकलन में आप सर्वाधिक महत्व किसे देंगे? तो इसका सही उत्तर है पोर्टफोलियो को सबसे ज़्यादा महत्व देंगे। इसके बाद में 107 नंबर प्रश्न है, तो जो 107 नंबर है, पढ़ने की प्रक्रिया में सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या है? तो जो पढ़ने की प्रक्रिया है, देखो पढ़ने के लिए आपको अक्षर ज्ञान आना चाहिए, प्रवाह भी होना चाहिए, गति प्रवाह के अनुसार होनी चाहिए, लेकिन यदि वास्तव में आप पढ़ लेते हैं तो पढ़ने का मतलब है उसका अर्थ ग्रहण करना, तो इसका पहला उत्तर सही होगा। अब देखते हैं 108 नंबर, तो जो 108 है वह बच्चों को लिखना सिखाने में सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। बच्चों को आप लिखना सिखा रहे हैं तो उसके लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण क्या है? तो महत्वपूर्ण ये है कि बच्चे लिख क्या रहे हैं, वो अपने विचारों को अभिव्यक्त कर रहे हैं, ये ज़्यादा सही है। चौथा, बच्चे को अपने अभिव्यक्ति पता होती है कि मुझे क्या लिखना है और क्या हम जानते हैं लिखना, तो ये चौथा ज़्यादा सही है और अपनी रोचकता से भी वो लिखेंगे उसमें। अब देखते हैं नौ नंबर प्रश्न, प्राथमिक स्तर के बच्चों के लिए पाठ्यपुस्तक के निर्माण में आप सर्वाधिक महत्वपूर्ण किसे मानते हैं? तो जो पाठ्यपुस्तक है उसका यदि आपको निर्माण करना पड़े तो प्रसिद्ध रचना ऐसा कुछ नहीं है, बच्चों के लिए रचनाओं का कोई महत्व नहीं है। भाषा की विभिन्न रंगतें, भाषा विविध गद्य साहित्य और लेखक, प्रसिद्ध लेखक, लेखकों से भी उन्हें कोई लेना देना नहीं होता। अब विकल्प इसमें दो बचते हैं, भाषा की विभिन्न रंगतें, भाषा का विविध गद्य साहित्य, ये ज़्यादा सही है। बच्चे चित्रकारी से गद्य जो बनाते हैं, गद्य साहित्य होता है, वो ज़्यादा उनके लिए प्रभावी होता है, इसलिए तीसरा का सही होता है। अब देखते हैं एक सौ दस नंबर प्रश्न, तो एक सौ दस नंबर है, बहुभाषिक कक्षा में मातृभाषा का प्रयोग स्वीकार किया जाना चाहिए, अधिक महत्व दिया नहीं दिया जाना चाहिए, ऐसी कोई बात नहीं, महत्व तो देना पड़ेगा, अनदेखा नहीं कर सकते आप, अस्वीकार नहीं कर सकते, इसलिए इसका सही उत्तर बनता है एक नंबर। अब देखते हैं भाषा सीखने सिखाने में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, तो भाषा सीखने सिखाने में भाषा शिक्षक का ज्ञान, देखो शिक्षक के ज्ञान पे इतना डिपेंड नहीं हो सकते आप। भाषा का समृद्ध प्रवेश, संचार माध्यम का उपयोग, अभिभावकों का साक्षर होना ये भी जरूरी नहीं है, और संचार माध्यम भी इतने ज़्यादा कारगर नहीं है और हर जगह उपलब्ध नहीं है। तो भाषा का जो समृद्ध प्रवेश है, आसपास का विद्यालय का वातावरण, उससे ज़्यादा बेटर कहीं पे प्रवेश नहीं सीखा जा सकता है। अब देखते हैं 112 नंबर, भाषा कौशल के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? तो भाषा कौशल एक दूसरे से संबंधित होते हैं, भाषा कौशल एक क्रम में अर्जित नहीं किए जा सकते हैं, तो यही इस प्रश्न का उत्तर सही। भाषा कौशल एक क्रम में अर्जित किए जा सकते हैं, सही बात यही है। भाषा कौशल एक दूसरे से प्रभावित करते हैं, ये भी सही बात है। भाषा कौशल एक दूसरे से संबंधित होते हैं, ये भी सही बात है, लेकिन हमें इसमें उत्तर नेगेटिव देना था, इसलिए इसका सही उत्तर है सेकंड। अब देखते हैं 113 नंबर, बच्चों की भाषा विकास में होने वाली त्रुटियों के संबंध में कौन सा कथन उचित नहीं है? त्रुटियों का अर्थ है भाषा अज्ञानता नहीं, कोई अगर गलती होती है इसका मतलब ये नहीं हो जाता है कि कोई बच्चा अज्ञान है।
त्रुटियाँ बच्चों की मदद का मार्ग तय करती हैं, गलत बात। त्रुटियों का अर्थ नहीं है शिक्षक की में कमी, ये भी गलत है। त्रुटियाँ सीखने की प्रक्रिया का एक पड़ाव है, तो ये भी कोई ज़रूरी नहीं है कि हर बच्चा त्रुटियाँ करे तभी सीखे, इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर बनेगा एक नंबर। अब देखते हैं सत्रह प्रश्न, एक सौ सत्रह, प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने सिखाने का अर्थ है भाषा का प्रभावी प्रयोग। साहित्य की रचना ऐसी इतना बड़ा प्राथमिक स्तर पर साहित्य रचना की बात नहीं कर सकते। अलंकारिक भाषा का प्रयोग, वर्णमाला सीखना, ये भी कोई ज़रूरी नहीं है। लेकिन भाषा का जो प्रयोग होता है उसमें ना तो कोई नियम चलता है ना कुछ चलता है, बशर्ते बच्चा अपने विद्यालय और घर से जो सीखता है वो भाषा ही सीखता है, वो किसी नियम या वर्णमाला के द्वारा नहीं सीखता, इसलिए प्रभावी उत्तर इसका वन होगा। अब देखते हैं एक सौ अठारह नंबर, बच्चे सामाजिक अंतःक्रिया से भाषा सीखते हैं, यह विचार किसका है? वाइगोत्स्की। अब देखते हैं नेक्स्ट, प्राथमिक स्तर में बच्चों की भाषा विकास की दृष्टि से सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या है? तो प्राथमिक स्तर पर जो बच्चों से संबंधित जो बाल साहित्य होता है वो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। समाचार पत्र इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, पत्रिका भी नहीं है, पाठ्य पुस्तक भी नहीं है, जो बाल साहित्य है वो ज़्यादा प्रभावी होता है। अब देखते हैं अगला, भाषा सीखने और भाषा अर्जित करने में मुख्य अंतर क्या है? तो जो भाषा सीखने और भाषा अर्जित करने, भाषा सीखने की अगर बात करें तो ये क्या होता है, नेचुरल चीज़ें होती हैं। ये बच्चा घर से अपने माँ बाप, दादा मामा, आसपास समाज से जो भी सीखता है बोलना, वो भाषा सीखना है। और अर्जित करना जो अलग से उसे कोई चीज़ को उसके नियमों के द्वारा, जैसे अपनी भाषा हिंदी है, हम हिंदी हैं तो हिंदी भाषा हमारी लैंग्वेज सीखने में अगर कहें तो इसमें कोई नियम कानून की हमें ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन यदि इंग्लिश के सीखना पड़े तो हमें टीचर की आवश्यकता पड़ेगी, तो ये अर्जन है। तो भाषा और प्रवेश, इसका सही उत्तर बनेगा एक नंबर। तो इस प्रकार से आज के साठ प्रश्न पूरे हुए, और यदि कोई भी इसमें प्रॉब्लम आई हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। साथ ही यदि आपको अगला और सीटेट का या किसी अन्य एग्जाम से संबंधित ये आपको पेपर सॉल्व चाहिए तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।